टेवी का चर्ची सीरियल पवित रिष्टा फेम कपल रितिक और आशा नेगी का जिन भी हालातों में ब्रेक अप हुआ वो तो नहीं पता लेकिन इनके पीज सच्चा प्यार ही है तब ही शायद ये दोनों एक दूसरे को अभी तक भुलानी पा रहे हैं हाली में रितिक ने एक एमोशनल पोस्ट के जरीए बताया था कि वो आशा को प्यार करते हैं लेकिन कुछ हालातों की वज़े से वो एक नहीं हो पा रहे हैं रितिक ने लिखा था कि क्या फिर से हम एक नहीं हो सकते लेकिन अब हम सब कुछ भुला चुके हैं फ़े आशा नेगी ने जो पोस्ट शेर किया है उससे अंदाजा लगाया जा रहा है कि वो सेफ और सेफ रित्व के बारे में सोच रही है आशा ने पोस्ट में लिखा हर एक पौधे को आगे बढ़ने के लिए अपनी अलग-अलग जरूरतों की जरूरत होती है और इंसानों को भी आशा के इस पोस्ट से अंदाजा लगाया जा रहा है कि वो रित्व को बहुत मिस कर रही है आशा के इस पोस्ट से कई लोगों ने उन्हें अपनी हैल्थ का ध्यान रखने को बोला कई यूजर्स का माना है कि ब्रेक अप की वज़े से आशा डिप्रेस्ट में ना चली जाए किसी ने लिखा छे साल पुराना रिष्टा इतनी जल्दी तो नहीं बुलाया जा सकता अब ये तो रित्व को र आशा ही जानते कि किस वज़े से ये अलग हुए है लेकिन इनके फैंस इन्हें एक होने की सला दे रहे हैं आपको बता दे ब्रेक अप को करीब एक महिना बीच चुका है और एक महिने में आशा की जिंदगी में कई उतार चड़ावा चुके हैं काफी वक्त से आशा इंस्टाग्राम पर जो भी फोटो शेयर कर रही है उसमें उनकी उदासी साफ दिखाई दे रही है आशा ने दिसंबर में ही रितिक्व के साथ लास्ट फोटो शेयर की थी और उसके बाएर रितिक्व न्यू आर्क चले गये थे और दोनों ने एक दूसरे से बात करना बंग कर दी थी तो इस जोड़ी को लेकर आपकी क्या रहा है कमेंट करके ज़रूर बता है मेलम न्यूस रिपोर्ट